ऐसा कहा जाता है कि अगर आपने इन तीन वर्ड्स पे कमांड कर लिया, अगर इन तीन वर्ड्स को बोलना सीख लिया, तो आप दुनिया पे राज करने लगोगे। मैं दुनिया के बारे में तो श्योर नहीं हूं, हाँ बट ऐसा जरूर है कि आप अपने आसपास के लोगों का दिल जरूर जीत लोगे अगर आपने इन तीन वर्ड्स पे कमांड कर लिया तो। और English में हो तो क्या ही अच्छा है, चैनल भी English का ही है, तो हम English में बोलना सीखते हैं। वो तीन मैजिकल वर्ड्स, तीन गोल्डन वर्ड्स कौन से हैं, पहले ये जान लेते हैं। प्लीज, thanks and sorry, यानी किसी से रिक्वेस्ट करना, किसी को धन्यवाद कहना और किसी से माफी मांगना। आज की इस क्लास में हम यही सीखने वाले हैं। प्लीज, thanks और सॉरी को हम कितने तरीकों से कह सकते हैं, किस किस सिचुएशन में कह सकते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे thanks की, यानी शुक्रिया कहना, किसी को धन्यवाद कहना। अगर किसी ने मेरे ऊपर कोई उपकार कर दिया, कोई एहसान कर दिया, तो हम उनको thanks कैसे बोलेंगे। अलग अलग सेंटेंसेस हैं यहां पर, सब में thanks की ही बात होगी, लेकिन सेंटेंसेस डिफरेंट होंगे। और एक नई चीज जो मैंने आज से शामिल किया है, आप आ, हमारी आने वाली वीडियोस में भी ये चीजें आप देखेंगे। ये आ, जो आप ट्रांसलिट्रेशन देख रहे हैं ना, ये ये एक्चुअली डिमांड थी उन स्टूडेंट्स की, आ, उन व्यूअर्स की, उन लर्नर्स की जो नॉन Hindi speaking स्टेट से हैं, जिनकी फर्स्ट लैंग्वेज हिंदी नहीं है। वो इसको पढ़ के समझ तो जाते हैं हिंदी को, बट ये स्क्रिप्ट हिंदी का वो पढ़ नहीं पाते। तो आज के बाद से ये भी आप वीडियो में देखेंगे हमारे। अब ये वीडियो नंबर हंड्रेड है हमारी और यहाँ आपको ये दिखेगा। चलो, सबसे पहला है आई ओ यू. ये हम तब कहते हैं जब कोई हमारे ऊपर कोई एहसान करता है, उपकार करता है, तब हम कहते हैं मैं आपका आभारी हूं, मतलब मैं आपका कर्जदार हूं। यहां पर ये उस सेंस में है, हम बोलेंगे आई ओ यू, मतलब मैं आपका आभारी हूं। You are great, ये भी thanks thanks giving में ही आता है ये सब। किसी ने आ, कोई आपका बड़ा काम कर दिया तो भाई बड़े अजीम हो तुम, बहुत बड़े हो तुम, महान हो तुम यार, तो हम क्या बोलते हैं, you are great. I am touched. I am touched का मतलब ये होता है कि भाई ये बात मुझे छू गई, जो आपने मेरे लिए किया है ना वो बात मुझे छू गई भाई, I am touched. आगे बढ़ते हैं, you saved me.
किसी ने किसी को ऐसी सिचुएशन से निकाल दिया जहां वो बंदा फंसा हुआ था, उससे वो चीज होने वाली नहीं थी, बट किसी एक ने किसी की मदद की और किसी को किसी क्रिटिकल सिचुएशन से निकाल लिया। सपोज आपको किसी ने निकाल दिया तो आप क्या कहते हैं? यू सेव्ड मी, तुमने मेरी जान बचा ली यार, तुमने मुझे बचा लिया, आपने मुझे बचा लिया। मिलियन ऑफ थैंक्स तो सुना होगा आपने, बट अब जिलियन ऑफ थैंक्स की बात करते हैं हम। हम बोलते हैं ना करोड़ों धन्यवाद आपका, कोटि कोटि, यही, यही जो कोटि कोटि, दिस इज जिलियन और मिलियन धन्यवाद हम तब बोलते हैं जब कोई बहुत ज्यादा एहसान कर दे हमारे ऊपर। सब चीजें वही हैं, रिसेंबल करती हुई हैं, एक दूसरे, अ, की ही तरह हैं सारी चीजें, बस, अ, बट सिचुएशन थोड़ी सी अलग होगी, बात वही थैंक्स की होगी और सेंटेंस सिर्फ बदल रहा है यहाँ पे। That's so kind of you, बड़ी मेहरबानी आपकी, बड़ा उपकार आपका। आगे टेक माई बो। जनरली जब कोई प्ले खत्म होता है स्टेज पे और वहां पर जो परफॉर्मर हैं वो आपने देखा होगा ये, ये, ये स्टैंडिंग ओवेशन जो होता है, एक अपना हैट निकालते हैं और बाउ, है ना, दिस इज सिचुएशन ये होती है। एक्चुअली ये अभिवादन स्वीकारने के लिए होता है, है ना। अ, जो परफॉर्मर हैं वो, अ, ऑडियंस जो चीयर कर रही होती है वो उसके लिए करते हैं, ठीक है, या परफॉर्मेंस एंड होने के टाइम में करते हैं। आई हैव नो वर्ड्स, मेरे पास शब्द नहीं है, मैं क्या बोलूं, तुमने मेरे लिए जो किया है ये मैं ही जानता हूं, मेरे पास शब्द कम पड़ रहे हैं। I run short of words, I have no words, मेरे पास शब्द नहीं है। तुम तो मेरे लिए फरिश्ता हो यार, you are an angel for me. क्या बोलेंगे? You are an angel for me. Angel बोलते हैं हम फरिश्ते को। आ, तुमने मेरा दिन बना दिया। सपोज आपका बर्थडे हो और आप सो के उठें, उस दिन आपका कोई फ्रेंड आपके गेट पर खड़ा हो, आधे घंटे से खड़ा है, पांच मिनट से खड़ा है, मतलब आप जैसे ही बाहर निकलें सरप्राइज के तौर पर आपके लिए वो प्रेजेंट लेके बाहर खड़ा हो, तो क्या होता है, यू मेड माई डे, आपने दिन बना दिया मेरा, तुमने तो मेरा दिन बना दिया यार। आगे बंच ऑफ थैंक्स, बंच बोलते हैं गुच्छा को जनरली अगर आप लिटरल मीनिंग की बात करें तो, लेकिन यहां पर बंच ऑफ थैंक्स का मतलब है लाखों शुक्रिया आपका, करोड़ों शुक्रिया आपका। आ, ये bunch of thanks, myriad of thanks, million of thanks, zillion of thanks, ये वही चीजें हैं, सारी चीजें। I am in your debt now, मतलब मैं अब तुम्हारा कर्जदार हो गया हूं, मतलब ये तुमने कुछ कर दिया मेरे लिए, अब इसको मैं चुकाऊंगा कैसे यार, मुझे फिर मौका मिले ना मिले, बट तुमने जो किया है, तुमने खरीद लिया मुझे, कर्जदार हो गया हूं तुम्हारा मैं। मीरियड ऑफ ग्रेटिट्यूड, ग्रेटिट्यूड का मतलब होता है एहसान, और मीरियड कहते हैं हम करोड़ों, असंख्य, अनगिनत एहसान आपका मेरे ऊपर। फॉर एवर बी ग्रेटफुल। अब कोई किसी के ऊपर उपकार कर दे तो बंदा एहसान फरामोश तो नहीं होगा ना।
वो उसका एहसान चुकाएगा कभी ना कभी। लेकिन कहने को तो ये है ना कि बंदे ने हमेशा के लिए खरीद लिया, <laughs> हमेशा के लिए आपका आभारी रहूँगा जो आपने मेरे लिए आज किया है। तो ये सारे सेंटेंसेस हैं जो आप यूज कर सकते हैं अपनी डेली लाइफ में। अगर आपको किसी को थैंक्स बोलना है तो ये जो है ना, thanks, thank you so much बोलते ही हैं, लेकिन इसके अलावा आप ये भी बोल सकते हैं आज से, I owe you, you are great, I am touched, you saved me, zillion of thanks, that's so kind of you, take my bow, I have no words, you are an angel for me, you made my day, bunch of thanks, I am in your debt now, myriad of gratitude, forever be grateful. अगर किसी को सॉरी बोलना हो, आपने कोई गलती करी, अलग-अलग सिचुएशन में गलती करी और आपको बोलना है, तो आप सॉरी कैसे बोलेंगे? सबसे पहले आई एम सॉरी, मुझसे गलती हो गई। और एक्सप्रेशन हंसने वाला नहीं, एक्सप्रेशन भी रिसेंबल करता होना चाहिए। आपका जो ये पॉस्चर है ना, आपके सेंटेंस के हिसाब से होना चाहिए। आई एम रियली सॉरी, मुझे बहुत खेद है, मुझे बहुत दुख है, आई अपोलोजाइज, मैं माफी माँगता हूँ, इट्स माई फॉल्ट, गलती मेरी है, मुझे नहीं करना था ऐसा, I am sorry, forgive me, माफ कर दें अब मुझे, प्लीज एक्सेप्ट माई अपॉलजी, मेरी अपॉलजी एक्सेप्ट करें, uh, मेरी क्षमा स्वीकार करें कृपया, पार्डन मी, मुझे माफ कर दें। एक्सक्यूज मी, आमतौर पे हम ये तब यूज करते हैं उस सिचुएशन में जब किसी को हम संबोधित कर रहे होते हैं, अपनी तरफ उनको हम आ, पुकार रहे होते हैं, बुला रहे होते हैं, तो हम एक्सक्यूज मी, मतलब वो तो एक तरह से डिस्टर्ब करना ही हो गया ना सामने वाले को, तो हम एक्सक्यूज मी बोलते हैं, माफ कीजिएगा, एक मिनट। आई एम अशेम्ड, मैं शर्मिंदा हूं। I shouldn't have done this, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। आपसे कोई uh, कुछ ऐसा हो गया जिससे काम गड़बड़ा गया, किसी uh, को उससे तकलीफ पहुँच गई, तो आपको बोलना पड़ेगा क्या कि मुझे ऐसा नहीं करना था, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। फील के साथ I shouldn't have done this, मुझे ऐसा नहीं करना था। I am really sorry about what I said. यहां पे देखोगे आप स्लैश के बाद एक और सेंटेंस है व्हाट आई डिड, यानी ये अगर आपको कहना हो कि मैंने जो कहा उसके लिए मुझे वास्तव में खेद है, तो I am really sorry about what I said. और जो मैंने कहा उसके लिए मुझे खेद है, तो I am really sorry about what I did. आगे बढ़ते हैं। आ, मैं आपसे माफी माँगता हूं को हम ये भी बोल सकते हैं I beg your pardon, I beg your pardon. That was rude of me, that was rude of me. ये हम कब यूज करते हैं? सपोज आपने किसी, आप कभी किसी से बदतमीजी से पेश आ गए, मतलब जो आपको नहीं करना था आपने उससे बहुत असभ्य तरीके से बोल दिया, तो बोलते हैं ना कि ये मेरी तरफ से आ, मे, मेरी तरफ से ऐसा नहीं होना था, बदतमीजी मैंने की आपकी, वो really that was rude of me.
तो उस सिचुएशन में हम बोलते हैं I am sorry, उसमें जोड़ सकते हैं आप। I do apologise for my mistake, मैं अपनी गलती के लिए माफी माँगता हूँ, हम ये भी बोल सकते हैं। Sorry to bother you, bother actually हम कहते हैं तकलीफ देने को, आपको तकलीफ दिया मैंने उसके लिए मैं माफी चाहता हूँ, sorry to bother you. But अब आगे जो बोलना है आप बोल सकते हैं। I accept my mistake, ठीक है, मैं अपनी गलती मानता हूं, मुझसे गलती हो गई, I am really sorry, I do admit my mistake, I I accept my mistake. I would like to apologise, मैं माफी मांगना चाहूँगा, नहीं चाहता हूँ, मैं माफी मांगना चाहता हूँ आपसे, मुझसे गलती हो गई, I would like to apologise, और मुझे उम्मीद है कि आप माफ कर देंगे, मुझे आशा है। तो हम बोलेंगे I hope you pardon, I hope you pardon. आगे बढ़ते हैं। How stupid of me, मैं भी कितना बेवकूफ हूं, मुझे ऐसा नहीं करना था। How stupid of me, I shouldn't have done this, I am really sorry, है ना। आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे प्लीज की। तो प्लीज हम सिचुएशन के अकॉर्डिंग बोलते हैं। अ, आप सपोज, सपोज आप, अ, डिनर की मेज पर हैं, आप डाइनिंग टेबल पर, अ, आप डाइनिंग टेबल पर हैं, डिनर कर रहे हैं, आपको नमक चाहिए, तो please pass me salt, pass me some salt, मुझे, अ, थोड़ा नमक बढ़ा दीजिए। ये अलग-अलग सिचुएशंस हैं जहाँ आपको प्लीज लगाना है, लेकिन एक चीज और है, आप चाहें तो यहाँ पर आप काइंडली भी लगा सकते हैं। You can also use kindly, kindly भी आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं, K I N D L Y, kindly भी, kindly, kindly keep quiet, please keep quiet, kindly pass me salt. कृपया शांत रहें। किसी को अगर हमें शांत रहने को बोलना हो, अ, तो हम बोलते हैं प्लीज कीप क्वाइट। ये देखो एक्चुअली ये जो है ना, अ, ये, ये वर्ब का पहला फॉर्म होगा। प्लीज या काइंडली के बाद, प्लीज या काइंडली के बाद अगर आप वर्ब के पहले फॉर्म का यूज करते हैं तो, अ, ये सेंटेंस आपका इस तरह से बनेगा। आप किसी को कहें जैसे आप बैठ जाइए, तो हम क्या प्लीज बी सीटेड। आगे थोड़ा खिसक जाइए, हम क्या बोले please shift a bit, please shift a bit. ये वो सिचुएशन है जो आप अपनी डेली लाइफ में फेस करते हैं और 100% एक एक व्यूअर जो अभी आप वीडियो देख रहे हैं इनमें से हर सिचुएशन को आपने फेस किया है। हमको अगर ये बोलना हो कृपया धैर्य रखें, तो हम क्या बोलते हैं please have patience, please feel at home. अब अगर कोई बंदा है बड़ा तकल्लुफ कर रहा है वो, तो हम क्या बोलते हैं भाई, डोंट बी फॉर्मल यार, प्लीज फील एट होम, अपना ही घर समझिए, फ्रॉम होम टू होम, घर से घर तक।
Please don't do that, कृपया ऐसा ना करें। किसी को मना करना हो तो कोई कॉल नहीं उठा रहा, हम क्या बोलते हैं, भाई प्लीज यार कॉल उठा लो यार, please pick my call, it's emergency, right. Please write me soon, मुझे जल्दी ही लिखिए, अपने बारे में बताइए आप कैसे हैं, uh, कृपया ये मैं, uh, मेरे लिए ये कर दीजिए या इसे मेरे लिए करिए। हम क्या बोलते हैं, please do it for me, इसको नजरअंदाज करिए, आप इस पे ध्यान मत दीजिए। कैसे बोलते हैं हम, please avoid it, please avoid it. ध्यान से गाड़ी चलाइए, प्लीज ड्राइव केयरफुली। दरवाजा बंद कर दीजिए, हम कैसे बोलते हैं, प्लीज क्लोज द डोर। तो my dear learners, my dear viewers, आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे, और आपको क्या चाहिए आप ये भी बताएंगे। आपकी डिमांड के अकॉर्डिंग आपको वीडियोस मिलती रहेंगी। हाँ, अगर आप चाहते हैं कि आपको इस वीडियो का पीडीएफ भी मिल जाए और फ्री में मिले तो आप हमारा ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लें, Lingow ऐप को। वहां जाकर आप स्टडी मटेरियल के सेक्शन में जाएं और आज आ, जो तारीख है फोर्टीन्थ ऑफ नवंबर, आप जैसे फोर्टीन नवंबर 2022 पे आप क्लिक करेंगे आपको ये पीडीएफ वहां पे मिल जाएगा। हमने, हमने आज से हमारी ये हंड्रेड वीडियो है, सौवीं वीडियो है, तो इस ओकेजन पे हमने आ, आ, फैसला लिया है कि अब इस पे पर डे दो वीडियोस आया करेंगी। मॉर्निंग में नौ से मॉर्निंग में लगभग नौ से दस के बीच में एक वीडियो आएगी और शाम में छह से सात के बीच में एक वीडियो पर डे अपलोड हुआ करेगी। आप वेट करेंगे इन वीडियोस का, देखेंगे। और हमारा एक कोर्स है Diamond English speaking course. अगर आप चाहते हैं कि आपको रिकॉर्डेड, लाइव और वन ऑन वन सेशन भी मिले तो बहुत कम फीस में हमारे ऐप पर वहां क्लासेस होती हैं। आ, और आप अगर उससे जुड़ना चाहते हैं तो आप ऐप डाउनलोड करके चैट सेक्शन में मैसेज करेंगे ऐप के, I want to join Diamond English speaking course, फिर आपको उस कोर्स तक पहुंचा दिया जाएगा। Love you a lot, have a great day, keep learning, keep rocking.